Hello students and welcome back to GyanAdda, a complete knowledge hub. आज हम डिस्कशन करेंगे BlockCredit क्या होता है ITC में। ITC माने इनपुट टैक्स क्रेडिट और SupplyNotEligibleForITC। कुछ ऐसी सप्लाईज होती हैं गुड्स और सर्विसेज के जो कि ITC के अंदर में एलिजिबल नहीं होती हैं, आप उनमें अपना इनपुट टैक्स क्रेडिट इस्तेमाल नहीं कर सकते हो। अब जो वीडियो, जो स्टूडेंट्स ये वीडियो पहली बार देख रहे होंगे उनको मे बी कन्फ्यूजन हो सकता है कि ITC क्या होता है और क्रेडिट किस तरीके से इस्तेमाल किया जाता है अपनी आउटवर्ड लाइबिलिटी को कम करने के लिए। तो उन सारे स्टूडेंट्स को, न्यू व्यूवर्स को मैं सजेस्ट करूंगी कि आप मेरा प्रीवियस वीडियो जो कि मैंने ITC पे डिटेल में बनाया था विद एन एग्जांपल, उसको ज़रूर देख लेना। और किस तरीके से आप ITC को यूज़ कर सकते हो उस पर भी मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुकी हूँ, आप उसे भी देख लीजिएगा। जो भी रिसेंट अमेंडमेंट हुआ था लास्ट ईयर 2019 में, जिसमें सेक्शन 88A, अ, मतलब नया अमेंडमेंट करके उसको डाला गया था उस प्रोविज़न में, तो उस पर भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है। सेम ही वीडियो में आपको सेक्शन 49 का भी मिल जाएगा कि किस तरीके से आप यूज़ कर सकते हो ITC को और यूटिलाइजेशन किस तरीके से आप 88A के अंदर कर सकते हो, वो भी आपको सेम वीडियो में मिल जाएगा। मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, साथ में जो ऊपर आई बटन ब्लिंक कर रहा है सजेस्टेड videos में, वहाँ से भी आप जा कर के एक्सेस कर सकते हैं। गाइज़ अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन ज़रूर से प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि मैं इसी तरीके के videos अपलोड करती रहती हूँ। कॉमर्स एंड मैनेजमेंट से रिलेटेड जितने भी videos हैं, जितने भी सब्जेक्ट्स हैं, उन सभी का नोट्स और सभी का videos आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। अब देखिए गाइज, हमने जैसा कि पहले वीडियो में पढ़ा कि ITC क्या होता है, इनपुट टैक्स क्रेडिट। जब भी आप सामान कोई बनाते हो, मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हो, तो उस वक्त आप जो इनपुट परचेज करते हो सामान की मैन्युफैक्चरिंग के दौरान, तो आप उस पर टैक्स पे करते हो। जब सामान खरीदते हो आप, जैसे कि आपने रॉ मटेरियल ख़रीदा, आपने किसी कोई सर्विसेज ली, आपने कैपिटल गुड्स परचेज़ किए, उस पर आप सर्विसेज क्या करते हो, उन सारी चीज़ों पे आप ऑलरेडी टैक्स पे कर चुके हो। तो जो टैक्स आप पे कर चुके हो ऑलरेडी उस प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग के दौरान, वो आपका एज अ क्रेडिट आपके पास में रखा रहता है। फिर जब आप उस सामान को किसी दूसरे सप्लायर को बेचते हो या रिटेलर को बेचते हो या डिस्ट्रीब्यूटर को बेचते हो, तो आप उससे वहाँ पे टैक्स लेते हो। तो वहाँ पे जो आपकी आउटवर्ड टैक्स लायबिलिटी बनती है, जो आप टैक्स लेते हो, क्योंकि उस टैक्स को आपको गवर्नमेंट के पास में डिपॉजिट करना होता है, तो उस आउटवर्ड लायबिलिटी को कम करने के लिए आप अपना प्रीवियस पहले का रखा हुआ क्रेडिट इस्तेमाल करते हो और उससे अपनी आउटवर्ड लायबिलिटी को कम करते हो। हम लास्ट के दो videos में इसी पर हमने डिस्कशन डिटेल में किया था एग्जाम्पल के थ्रू, तो थोड़ा सा मैंने आपको यहाँ पे ओवरव्यू दे दिया ताकि आप लोगों को, जो न्यू व्यूवर्स हैं उनको थोड़ा क्लियर रहे कि क्रेडिट किस तरीके से ब्लॉक होता है। तो आपको इतना तो समझ में आ गया। अब देखिए GST के अंदर में कुछ सप्लाई ऐसे होते हैं, मतलब कि कुछ Goods and सर्विसेज जब आप मैन्युफैक्चर करते हो, जब आप बनाते हो और उन पे जब आप इनपुट जब उनकी इनपुट पे जब आप टैक्स पे करते हो उसका क्रेडिट आपके पास में रखा तो रहता है, बट कुछ कुछ केसेस में आप उस क्रेडिट को अपनी आउटवर्ड लायबिलिटी को कम करने के लिए यूज़ नहीं कर सकते हो। तो वो क्रेडिट जो आपने रखा है जिसे आप इस्तेमाल नहीं कर पा रहे हो गाइस, उसी को बोलते हैं BlockCredit. मतलब आपके पास में क्रेडिट तो रखा हुआ है बट आप उसको यूज़ नहीं कर पा रहे हो, किसी रीज़न से नहीं यूज़ कर पा रहे हो, या GST के प्रोविज़न के अंदर में वो कैटेगरी में नहीं आता है जिस पे आप उस लायबिलिटी को कम कर सको। जब GST का एक्ट बना तो वहाँ पे कुछ सप्लाई जैसे कि गुड्स एंड सर्विसेज, कुछ ऐसे मैन्युफैक्चरिंग गुड्स को लिस्ट किया गया जिसमें आप अपनी आउटवर्ड लायबिलिटी को कम करने के लिए अपने क्रेडिट को इस्तेमाल नहीं कर सकते हो। तो वही क्रेडिट जो आपने रखा हुआ है वो आपका ब्लॉक हो जाता है। तो गाइज उसी को बोलते हैं BlockCredit. देखिए यहाँ पे मैंने आपको हिंदी में एक्सप्लेन किया, उसी का सेम इंग्लिश यहाँ पे आपके स्क्रीन पे लिखा हुआ है। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और इसे आप कॉपी में लिख लीजिएगा। ब्लॉक्ड इनपुट टैक्स क्रेडिट हम पढ़ रहे हैं, तो ये तो आपको समझ में आ गया कि जो क्रेडिट आपके पास में है और आप यूज़ नहीं कर पा रहे हो उसको बोलते हैं BlockCredit. अब वो कौन-कौन से इनपुट पे या कौन-कौन से सामान की आप मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हो, गुड्स की मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हो, जिस पे आप अपने उस क्रेडिट को इस्तेमाल नहीं कर सकते हो। देखिए गाइज, मैं आपको बार-बार कह रही हूँ कि ITC और यूटिलाइजेशन ऑफ ITC पे रिलेटेड मैंने दो videos ऑलरेडी अपलोड कर दिए हैं, आप वो देखोगे तो ही आपको समझ में आएगा कि ITC है क्या। अगर आप पहली बार ये वीडियो देख रहे हो तो आपको कन्फ्यूजन हो सकती है, तो आप वो ज़रूर देख लेना। तो इसमें कुछ आइटम्स हैं जो कि GST के पैरेलल्स के अंदर में, GST के रिजीम, रिजीम के अंदर में अलाउड नहीं है कि आप वहाँ पे अपने क्रेडिट को जो आपने एज अ इनपुट पे जो आपने ऑलरेडी टैक्स पे किया हुआ है रॉ मटेरियल्स पे या कैपिटल गुड पे या किसी भी इनपुट पे जो आपने अपने प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग के दौरान जो टैक्स आप ऑलरेडी पे कर चुके हो वो एज अ क्रेडिट रखा रहता है, तो उस क्रेडिट को आप यूज़ नहीं कर सकते हो। और वो कौन सी चीज़ें हैं, जैसे कि पहला है मोटर व्हीकल्स एंड कन्वीनियंस। जो आप कन्वीनियंस वगैरह आप यूज़ करते हो या जो मोटर व्हीकल की जब आप मैन्युफैक्चरिंग करते हो तो यहाँ पे आप कुछ कुछ जगहों को छोड़ के, क्योंकि इसमें कुछ एक्सेप्शंस भी दिए हुए हैं, एक एक पॉइंट यहाँ पे तकरीबन ट्वेल्व टू थर्टीन पॉइंट्स हैं जिन पे आप ITC इस्तेमाल नहीं कर सकते हो अपने। तो मैं उसको डिटेल में नहीं जाऊंगी क्योंकि गाइज़ देखो आपको इस पर पीएचडी करनी नहीं है, आपको पॉइंट से समझ में आ जाएगा कि क्या चीज़ पे आप अपना ITC यूज़ नहीं कर सकते हो। आपके लिए मोर देन इनफ है उतना एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर आपको उसमें भी डिटेल चाहिए कि किस किस चीज़ पे एक्सेप्शन है, किस किस चीज़ पे आप कर सकते हो, तो आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जा कर के विजिट कर सकते हो। बट अगर एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए या बैंकिंग पर्सपेक्टिव से देखा जाए या किसी की तैयारी अगर आप करें उसके पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए, तो गाइज़ आपको सिर्फ इतना पता होना ज़रूरी है कि आप ITC का इस्तेमाल कौन से जगह पे या कौन से गुड्स की मैन्युफैक्चरिंग में नहीं कर सकते हो, इतना मोर देन इनफ है। दूसरा है foods and beverages, outdoor catering, beauty treatment, health services, cosmetics, plastic surgery, इस पे आप पूरी तरीके से अपना ITC यूज़ नहीं कर सकते हो, भले ही आपने इन सब के सामान की मैन्युफैक्चरिंग के दौरान आपने उस पर ऑलरेडी टैक्स दे रखा है। मोटर व्हीकल वाले में कुछ एक्सेप्शंस है कुछ जगह, तो जहाँ पे मैंने लिखा हुआ एक्सेप्शंस आर देयर, मतलब कि वहाँ पे आप कहीं कहीं आप ITC यूज़ कर सकते हो, कहीं कहीं आप यूज़ नहीं कर सकते हो। उसी तरीके sales of membership in a club, health fitness centre, यहाँ पे आप ITC यूज़ नहीं कर सकते हो। अगर आपने फिटनेस सेंटर वगैरह बनाया है, जिम वगैरह कुछ रखा हुआ है, जिम का सामान वगैरह रखा है या मेंबरशिप आप ले रहे हो, तो मेंबरशिप वगैरह में आप अपना ITC यूज़ नहीं कर सकते हो। अगर आपने मतलब फिटनेस सेंटर का सोचा कि मैंने जिम विम रखा, जिम मैंने परचेज़ किया कहीं से बाहर, उस पर आपने टैक्स पे किया, आप सोचो कि आप उस टैक्स को अपनी मेंबरशिप की लाइबिलिटी को आ, कम करने के लिए, आउटवर्ड लाइबिलिटी को कम करने के लिए यूज़ कर लो, तो ये पॉसिबल नहीं है। साथ में rent, cab, health insurance, life insurance, इस पर भी आप नहीं कर सकते हो, बट इन सब जगह पे कुछ एक्सेप्शंस दिए गए हुए हैं, मतलब कि इंश्योरेंस वाले सेक्टर में कुछ एक्सेप्शंस हैं और मोटर व्हीकल्स वाले में, मतलब ऑटोमोबाइल वाले में कुछ एक्सेप्शंस हैं। तो दो एक्सेप्शन आपको यहाँ पे दिख गए, इन दोनों में बिल्कुल बाकी और जगह आप नहीं कर सकते हो। ट्रैवल बेनिफिट्स लेते हो एम्प्लॉयज़ जो, वहाँ पे भी आप ITC का इस्तेमाल नहीं कर सकते हो। छठा पॉइंट है वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट सर्विसेज, जो कॉन्ट्रैक्ट पे सर्विसेज ली जाती हैं गवर्नमेंट की या प्राइवेट जो टेंडर वगैरह लिए जाते हैं, उनमें आप अपने ITC इस्तेमाल नहीं कर सकते हो, वहाँ पे कुछ एक्सेप्शंस भी हैं। तो गाइज़ इस स्लाइड में तीन एक्सेप्शन आपको मिल गया, एक मोटर व्हीकल में मिल गया, एक इंश्योरेंस वाले में और रेंट वाले कैब में मिल गया, और दूसरा जो है अगर आप कॉन्ट्रैक्ट सर्विसेज वगैरह ले रहे हो तो वहाँ पे आपको कुछ एक्सेप्शंस रहते हैं, बाकी आप ITC यूज़ नहीं कर सकते हो कुछ चीज़ों को छोड़ करके। नेक्स्ट देखते हैं कि क्या है। नेक्स्ट है आपका goods and services for construction of immovable property, मतलब जो आपकी प्रॉपर्टी है, अगर रियल एस्टेट का बिजनेस कर रहे हो, आपने कुछ ऐसी प्रॉपर्टी वगैरह परचेज कर ली है, वहाँ पे अपना ITC आप यूज़ नहीं कर सकते हो। गुड्स और services where tax have been paid under composition scheme. Guys composition scheme अपने में एक टॉपिक है जिसको हम नेक्स्ट लेटर ऑन videos में डिस्कशन करेंगे। तो आप कंपोजिशन स्कीम के अंदर में गुड्स एंड सर्विसेज को आप यूज़ नहीं कर सकते हो। फिर पर्सनल यूज़ अगर आप कर रहे हो यहाँ पे, तो आप यहाँ पे पर्सनल यूज़ के दौरान भी आप ITC यूज़ नहीं कर सकते हो। गुड्स एंड सर्विसेज और both received by non resident taxable person, कोई नॉन रेसिडेंट टैक्सेबल पर्सन है कि मतलब ऐसा पर्सन जो कि नॉन रेसिडेंशियल इंडिया का नहीं है बट वो टैक्सेबल है, except for any of goods imported by him, except कि अगर वो कोई गुड इंपोर्ट कर रहा है तो वहाँ पे वो जो भी गुड्स सर्विसेज मैन्युफैक्चर कर रहा है या वो रिसीव कर रहा है, वहाँ पे वो अपने ITC को यूज़ नहीं कर सकता है गाइज। फिर goods lost, stolen, destroyed, written off और disposed of by the way of gift of और फ्री सैम्पल्स, यहाँ पे भी आप फ्री में अगर आपको कोई सामान मिल गया तो आप सोचो कि आप उस पर कुछ फॉल्स तरीके से GST वगैरह दिखा करके और इनपुट टैक्स दिखा करके आप वहाँ पे यूज़ कर लो तो वो नहीं हो पाएगा। फिर ITC will not be available in case of any tax paid due to non payment और शॉर्ट पेमेंट, मतलब अगर आपने कोई टैक्स नहीं पे किया हुआ है, कोई ड्यू रह गया हुआ है या कोई शॉर्ट टैक्स पेमेंट है, एक्सेसिव रिफंड अगर आपका है कुछ, और ITC यूटिलाइज और अवेल्ड, अगर आपने अपना ITC ऑलरेडी यूटिलाइज कर लिया है या availed by the reason of fraud, fraud या आपने कुछ फ्रॉड शो किया हुआ है या कुछ आपने विलफुल मिस स्टेटमेंट रिप्रेजेंट किया हुआ है, सप्रेशन ऑफ फैक्ट्स मतलब आपने किसी सत्य बात को, सच फैक्ट को, ट्रू फैक्ट को आपने सप्रेस किया है, छुपाया है, या कॉन्फिस्केशन किया है, या सीजर ऑफ गुड्स है। अगर आप कॉन्फिस्केशन करते हो मतलब आप झूठ बोलते हो, आप फ्रॉडुलेंट करते हो, तो इस सिचुएशन में, और सीजर ऑफ गुड्स है, अगर आपने गुड्स को चोरी किया हुआ है या आपने फ्रॉड तरीके से उसको रिप्रेजेंट किया है और आप ये दिखाना चाहो कि मैंने इस, इसको मैंने मैन्युफैक्चरिंग की है और इस पर मैंने टैक्स पे किया है फ्रॉड बिल्स वगैरह जनरेट करके, और मुझे आप उस पर ITC अपनी दिखाते हो कि मेरा इनपुट टैक्स क्रेडिट इस पर बन रहा है और मेरी जो लाइबिलिटी, आउटवर्ड लाइबिलिटी आ रही है, मैं उसको कम करना चाहता हूँ इस ITC से, तो आप गाइज वहाँ ये इस्तेमाल नहीं कर सकते हो। ये सारे तो कुछ चीज़ें हो गए। लास्ट में हो गया क्या, GST, GST on input tax credit on restaurant and hotel accommodation. अगर आप होटल वगैरह का एकोमोडेशन मतलब कि स्टेइंग का आपने कुछ बिल बिल्स वगैरह रखा हुआ है या रेस्टोरेंट वगैरह में आपने कुछ खाना वाना खाया हुआ है, रेस्टोरेंट वगैरह में आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, तो वहाँ का अगर आप सोचो कि आप खा पी करके या होटल में रात भर आप रुके हो, उसको एज अ टैक्स क्रेडिट आप इस्तेमाल करना चाहो तो आप नहीं कर सकते हो। तो ये कुछ प्रोविजंस हैं GST एक्ट के अंदर में कि आप इन इन जगह पे नहीं कर सकते हो। ये आपके टोटल थर्टीन पॉइंट है और हर एक पॉइंट के अंदर अंदर में मतलब उसको एक्सप्लेन किया गया हुआ है दो दो तीन तीन लाइन। तो मुझे नहीं लगता है कि आपको वो सारी चीज़ों की ज़रूरत है। अगर आप एज अ स्टूडेंट पढ़ रहे हो इस चीज़ को तो इतना आपके लिए एनफ है ये जानना। इसमें आपके दो टॉपिक मैंने कवर कर दिए कि Block Credit क्या होता है और supply not eligible for ITC. Supply का मतलब क्या, जब आप किसी चीज़ की सप्लाई करते हो तो उस पर टैक्स बनता है, मैं बता बता चुकी हूँ प्रीवियस वीडियो में। सप्लाई आप दो ही चीज़ का करते हो, एक गुड्स करते हो, एक सर्विसेज करते हो। तो आई होप कि आपको इससे एक बेसिक आइडिया काफ़ी लग गया होगा। अगर आपको रिसर्च करना है, बहुत ज़्यादा इसके बारे में जानना है कि क्या एक्सेप्शन है क्या नहीं है, तो आप इसकी GST के ऑफिशियल पोर्टल पर जा कर के लॉगिन करके आप वहाँ से चेक कर सकते हो चीज़ों को। तो इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट की वीडियोस में हम देखेंगे कि किस तरीके से GST को मैच किया जाता है, मतलब सॉरी ITC को मैच किया जाता है, मतलब इनपुट टैक्स क्रेडिट को कैसे मैच करते हैं, कैसे क्लेम करते हैं, और अगर आपने फॉल्स क्लेम कर दिया हुआ है तो उसको रीक्लेम कैसे करते हैं, उसको रिवर्स कैसे करते हैं। तो वो सारी चीज़ों को हम डिस्कशन करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। So thank you guys for watching my video. हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जल्दी ही। एंड ऑल्सो प्लीज़ लाइक कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि गाइज आपका सब्सक्रिप्शन ही मेरा मोटिवेशन है। Thank you so much guys.